साज़त नडिया दवाला की फिल्म हाउसफुल एक सफल फ्रेंचाइजी है कॉमेडी फिल्म के अब तक चार पार्ट हो चुके हैं जिसमें से तीन पार्ट को तो दर्शको का खूब ही धेर सारा ब्यार मिला लेकिन फूर्ट पार्ट लोगों को कुछ खास हसा नहीं पाया या कह दीजे कि फान्स को कुछ खास रास नहीं आया बॉक्स ओफिस पर भी हाउसफुल ने खूब नोट छपी रुतेश देश्मुकर अक्षे कुमार की जोडी ने लोगों को खूब हसाया अब एक बार फिर से ये जोडी स्क्रीन पर लोट रही है अक्षे कुमार अपनी पलतन के साथ लोगों को हसाने की पकी तैयारी के साथ लोट रही है जिसका अनौंस्मेंट उन्होंने हाउसफुल फाइफ के एक मज़दार पोस्टर के साथ किया है अक्षी कुमार ने हाली में अपने ऑफिशल इंस्टेग्राम अकाउन्ट पर एक हाउसफल फाइव का नया पोस्टार शेर किया है इसमें एक कलर्फुल पोस्टर पर हाउसुल 5 लिखा हुआ है इस पोस्टर को शेर करते हुए ठिलारी कुमार ने एक अप्शन में लिखा पाँच को नाम मेडनेस के लिए आप तयार हो जाएए आपको बता दे कि हाउसफुल फाइव अब तक एक अकेली ऐसी फ्रेंचाइजी है जुसके पाँच इंस्टॉल्मेंट आए हैं हाउसफुल के दूसरे तीसरे चौथे पाट में कई सारे स्टार्स चेंज हुए हैं लेकिन अक शिकमार और रतेश देशमुग हर इंस्टॉल्मेंट में नज़र आए हैं जी हाँ साजित खान और फराज सामजी के बाद अब हाउसफुल 5 की कमान डारेक्टर तरुन मंस खानी समालते हुए नज़र आएंगे हाउसफुल 5 के रिलीज रेट की अगर बात करी जाए तो उसका खुलासा भी हो चुका है जी हाँ फिल्म दिवाली के स्पेशल मोके पर साल 2024 में सिनेवा घरों में रिलीज होगी हाला कि फिल्म के रिलीज रेट अब तक सामने नहीं आई है लेकिन ये पक्ता है कि 2024 में दिवाली के मोके पर फिल्म बॉक्स ओफिस पर पहुँच जाएगी इस फिल्म के साथ ही फिल्म के नरदेशक निर्माता शंदर कॉमेडी के साथ अपने फैंस को एक रॉलर कोस्टर राइजर पर ले जाने की पूरी तैयारी में है अक्षे और रतेश देश्मक को हाउसफुल 5 के लिए काई सितारे यानि की काई सेलिबरिटीज उन दोनों को जॉइन करने वाले हैं आपको बता दें अक्षे कुमार की पिछली कुछ फिल्म हैं बॉक्स ओफिस पर लगातार फ्लॉप हो रही हैं हाउसफुल से पहले वे ओमाई गो टू के साथ ओडियन्स के बीच आने वाले हैं जो की 11 अगस्त को सिनेमा घरों में पहुँचने वाली है और इसका क्लाश होने जा रहा है सानी देवल की गदर और अनवीर कापूर की एनिमल के साथ